तो गाइज आज मैं आप लोगों के लिए लेके आ चुका हूँ चेतक की 2901 कहें या फिर 2903 कहें, दोनों में कुछ डिफरेंस नहीं है, सिर्फ नाम का डिफरेंस है। अभी ये जो व्हीकल है ये एक्स शोरूम प्राइस स्टार्ट हो जाता है सिर्फ 95 96,000 से, और मुझे लगता है आज की रेट में जितना अभी मैंने इसको चलाया है थोड़ा बहुत, उसके हिसाब से मुझे लगता है कि ये व्हीकल परफेक्ट है आप लोगों के लिए जो कि एक अच्छे बजट के अंदर इलेक्ट्रिक स्कूटर चाहते हैं। जैसे इसकी टॉप स्पीड जो है वो उसके बारे में अपन आगे बात करने वाले हैं, बैटरी पैक के बारे में बात करने वाले हैं, ओवरऑल लुक के बारे में बात करने वाले हैं, पूरी क्वालिटी के बारे में बात करने वाले हैं, performance के बारे में बात करने वाले हैं। तो सब कुछ डिटेल में आज बात करने वाले हैं अपन 2903 के बारे में। शुरुआत करते हैं सबसे पहले इसकी फ्रंट प्रोफाइल से ही। तो फ्रंट प्रोफाइल आप देख सकते हो, जो लुक आप बता सकते हो आपको कैसा लग रहा है। बाकी चेतक के सारे स्कूटर का लुक एक जैसा ही है। यहाँ पे मैं आपको बताऊं तो ये यहाँ पे पार्ट जो है ये फाइबर का मिलता है, बाकी सब कुछ मेटल का ही देखने को मिलता है। बात करें टायर की तो यहाँ पे आपको नब्बे नब्बे आर बारह का टायर मिलता है एलॉय व्हील के साथ में, और यहाँ पे आपको ड्रम ब्रेक ऑफर किए जाते हैं। फ्रंट में आपको मोनोशॉक देखने को मिलता है। थोड़ा सा ऊपर की साइड आते हैं तो यहाँ पे आपको चेतक की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है, और ओवरऑल आप लुक आप बता ही सकते हो कैसा लग रहा है। यहाँ पे आपको जो हेडलाइट सेटअप है इस तरीके का मिलता है, यहाँ पे आपको एलईडी डीआरएल मिलते हैं, यहाँ पे लो बीम हाई बीम देखने को मिलते हैं, यहाँ पे आपको चेतक के ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। बात करें ग्लास साइज की तो ग्लास भी इसके अंदर जो इन्होंने बनाया है, जो डिजाइन दिया है, इसमें प्रीमियम लगता है, ये भी देखो मेटल बॉडी के साथ में ही आता है। और ये जो प्रीमियम ग्लास है, प्रीमियम स्कूटर है, इसकी जो प्राइसिंग है वो मैं आपको बताया सिर्फ पचानवे हज़ार रुपये के अंदर ये स्कूटर अगर आपको मिल रहा है तो मुझे लगता है कोई और के ऊपर क्यों जाना। अभी यहाँ पे आपको ये भी साइड ग्लास देखने को मिल जाता है जो कि मेटल का ही है, और यहाँ पे आपको ये जो पार्ट है ये फाइबर में देखने को मिलता है जो कि इसका हेडलाइट सेटअप है। फिर बात करें इसके डिस्प्ले की तो यहाँ पे डिस्प्ले ऑन करने के लिए हमारे को चाबी की रिक्वायरमेंट है। अभी ये जो हमारे पास फिजिकल की है, मतलब स्कूटर के साथ को फिजिकल की मिलती है, की लगाई, व्हीकल को ऑन किया, ऑन करते ही यहाँ पे आपके सामने डिस्प्ले ऑन हो जाता है। अभी ये जो डिस्प्ले है यहाँ पे आपको कलर डिस्प्ले मिलता है, सेगमेंटेड डिस्प्ले मिलता है, काफी छोटे साइज का है राउंड शेप में, जैसा कि चेतक पुराने वाले चेतक में आ रहा था वही, लेकिन पुराने वाले में ब्लैक एंड व्हाइट आ रहा था, अब इसके अंदर कलर आ चुका है। यहाँ पे आपको जो बटन्स मिलते हैं, बटन्स की क्वालिटी, बटन्स की फिनिशिंग काफी अच्छी है। जैसे यहाँ पे ड्राइव बटन हो गया, यहाँ पे न्यूट्रल करने का बटन हो गया, ये रिवर्स हो गया, यहाँ पे मोड का बटन हो गया, ये इंडिकेटर हो गया, राइट और लेफ्ट दोनों साइड का। ये यहाँ पे आपको लाइट का ऑप्शन मिल जाता है, मतलब आप, आपको high beam low beam on off करना है तो वो यहाँ पे मिल जाता है। म्यूजिक कंट्रोल देखने को मिल जाता है, अगर आप इसका प्रो पैक लेते हो तो उसमें आपको ये देखने को मिलता है। ये यहाँ पे हॉर्न देखने को मिल जाता है। क्वालिटी आप देख सकते हो, हॉर्न की क्वालिटी, साउंड क्वालिटी काफ़ी ठीक लगी है मुझे। अभी यहाँ पे अपन आगे बढ़ते हैं तो आगे बढ़ते ही यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है एक ग्लव बॉक्स, जो कि इसी स्कूटर के अंदर आ रहा है, कुछ ओपन ग्लव बॉक्स, जो कि यार प्राइस कटिंग कॉस्ट कटिंग की है तो ग्लव बॉक्स भी इनको हटाना ही पड़ता। जो पैक्ड ग्लव बॉक्स आता है वो सेम कलर का बनाना पड़ता है, थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है, तो आपको 3202 के अंदर देखने को मिलेगा। इसके बाकी जो अपर सेगमेंट आते हैं 3201 प्रीमियम, इन सब में देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको फ्लैट फुटबोर्ड मिल जाता है जो कि एक सफिशिएंट साइज का है, लेकिन ये जो फ्लैट फुटबोर्ड है इसके अंदर आप ये सोच लोगे यार टंकी आ जाएगी तो टंकी नहीं आएगी। यहाँ पे आपको लगभग 17 से 20 लीटर के आसपास का बूट इस पर देखने को मिल जाता है। बात करें इधर साइड प्रोफाइल की तो ये आपको क्वालिटी जो है मेटल में देखने को मिलती है, पूरा बॉडी पैनल। यहाँ पे आपको ये साइड फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है जो कि अच्छी प्रीमियम साइज़ में बनाए गए हैं। ये आपको लेडीज फुटर देखने को मिल जाता है। मतलब इस व्हीकल के साथ में ओवरऑल सारी चीज़ आती है जो कि फैमिली की रिक्वायरमेंट होती है उसको पूरा करती है। यहाँ पे आपको रियर टायर भी देखने को मिलता है नब्बे नब्बे आर बारह का ही। और यहाँ पे जो टायर है इसके अंदर ड्रम ब्रेक लगा हुआ है और यहाँ पे आपको जो मोटर मिलती है वो मिलती है साइड माउंटेड मोटर, जिसकी पीक पावर है चार हज़ार अस्सी वॉट की। अभी यहाँ पे बात करें बैक साइड की, तो बैक साइड कुछ इस तरीके की देखने को मिलती है, जहाँ पे आपको चेतक की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे कुछ हेडलाइट सेटअप, जो रियर लाइट सेटअप है, टेल लाइट सेटअप, वो काफ़ी प्रीमियम सा लगता है। यहाँ पे आपको नंबर प्लेट मिल जाती है, नंबर प्लेट लाइट मिल जाती है। और यहाँ पे कुछ इस तरीके का जो डिज़ाइन एलिमेंट है वो काफ़ी प्रीमियमनेस के साथ में बनाया हुआ है। यहाँ पे बात करें दूसरी साइड प्रोफाइल की, तो यहाँ पे भी आपको ये मेटल बॉडी मिल जाती है, ये फुटरेस्ट देखने को मिल जाता है। और बात करें बैटरी पैक की, तो इसके अंदर जो बैटरी पैक लगा हुआ है वो लगा हुआ है 2.88 किलोवाट आवर का, जिससे एक्चुअल range तो 123 कंपनी बताती है, रियल वर्ल्ड में मेरा मानना है 100 के आसपास आपको देखने को मिल जाएगी। बात करें इसकी टॉप स्पीड की, तो इसकी टॉप स्पीड निकल के आती है सिक्सटी थ्री किलोमीटर पर आवर की। यहाँ पे आपको दो वेरिएंट मिलता है, एक प्रो पैक मिलता है और एक स्टैंडर्ड मिलता है। प्रो पैक आपको तीन हज़ार रुपये एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे। कुछ ऐप की जो फंक्शनलिटी है वो ऑलमोस्ट सारी ही देखने को मिल जाएगी, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी देखने को मिल जाएगी, लेकिन जो टॉप स्पीड है उसमें डिफरेंस नहीं आता है। सिक्सटी थ्री किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड कंपनी बताती है। मैंने इसको अभी राइड किया था, सिक्सटी नाइन किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड निकली है। यहाँ पे आप वीडियो भी देख सकते हो। तो हाँ, कुछ चीज़ अच्छी है कि जो प्रॉमिस किया उससे भी अच्छा मिल रहा है। सर्विस के इशूज़ इसमें नहीं नज़र आते हैं। प्राइस सेगमेंट काफ़ी अच्छा है। पचानवे हज़ार रुपये एक्स शोरूम ऑन रोड आके एक लाख पाँच हज़ार, एक लाख दस हज़ार के अंदर ऑन रोड पड़ जाती है। तो एक लाख पाँच हज़ार, एक लाख दस हज़ार के अंदर ऐसा स्कूटर मिलना जिसकी क्वालिटी अच्छी हो, जिसके अंदर आपको एक मजबूती देखने को मिल रही हो, जिसकी सर्विस में ज़्यादा इशूज़ नहीं आ रहे हो, तो मुझे लगता है आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। और ये chetak 2901, chetak 2903, ये स्कूटर एक अच्छा बजट स्कूटर है। बाकी 3202 जैसे ही आएगा उसका वीडियो भी आपके लिए जरूर लेके आऊँगा। 3202 के अंदर बेनिफिट क्या है, वहाँ पे बैटरी पैक थोड़ा सा बड़ा मिल रहा है, प्राइस में ज़्यादा डिफरेंस नहीं आता है, दस पंद्रह हज़ार का डिफरेंस आता है, और उसके हिसाब से वो भी अच्छा स्कूटर है जिसके बारे में डिटेल में आगे बात कर ही लेंगे। अभी आपके लिए था chetak 2903, 2901। अभी आप मेरे को कमेंट में जरूर बताना आपको स्कूटर कैसा लगा, आपको ये वीडियो कैसा लगा, और इसी तरीके के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Okay bye.